हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं दीपक फर्टिलाइजर से रिलेटेड। ओके, कुछ न्यूज आती हुई दिखाई दी है। शेयर आप देखोगे तो एक अच्छी खासी गिरावट के गिरावट भी हो चुकी है शेयर में। आप देखो देखोगे तो आपको पता चलेगा ये शेयर हजार रुपये ग्यारह सौ रुपये तक ये चलता हुआ नजर आया था। उस टाइम काफी लोग इसे बाई बाई करने के बारे में कह रहे थे और उसके बाद आप देखोगे तो शेयर यहाँ पर चार सौ चौरासी रुपये के आसपास यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। क्या ये सही टाइम है बाई करने का या नहीं है, उस लेवल से रिलेटेड हम बातें करेंगे, ठीक है, और जानेंगे इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड, इस डील से रिलेटेड सब कुछ। बट स्टिल बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, याद रखिएगा। लेवल्स अगर दिए जा रहे हैं तो सिर्फ केवल इसलिए दिए जा रहे हैं ताकि आपको चीजें समझ में आ सके। एडुकेशनल पर्पज से ये वीडियो बनाई जा रही है। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। और चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें और जितना हो सके लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और चीज़ों को सीखना है तो सीखने के लिए वीडियोस है, जाके देखिए। एस के एम कल वीडियो बनाई, आज पाँच percent upper circuit. Held and ग्लाइस कल वीडियो बनाई, आज भी आप देखोगे छः सात परसेंट आठ परसेंट तक ऊपर जाता हुआ नजर आया था। तो इसी तरीके से कि वीडियो बनाई जाती है और फिर उसके बाद शेयर भाग जाता है। ऐसा नहीं है कि मैं कोई इनसाइडर ट्रेडिंग कर रहा हूँ, ठीक है, ना ही मैंने इस शेयर में एंट्री ली है, ठीक है, इस चीज़ को याद रखिएगा। बट स्टिल शेयर भागता हुआ नजर आ रहा है क्योंकि शेयर में कुछ है, ठीक है ना, शेयर में कैलिबर है, तो इसलिए शेयर भागता हुआ नजर आ रहा है। मेरे लेने से या मेरे कहने से भाग नहीं रहा है, ठीक है ना। बट आपको चीजों को सही टाइम पे लोगे, बेचोगे, खरीदोगे तो आपके पैसे बनते हुए नजर आएंगे। तो ये चीजें वीडियो में बताई जाती है, प्लस में सिखाई जाती है। जब सीखोगे तो बारीकियां सीखने को मिलेगी। बेसिक्स टू एडवांस पूरा कोर्स है। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। इस कोर्स को करना चाहते हैं तो इस कोर्स को करिए। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है। थोड़ा आपको दिखाई देगा कि पच्चीस हजार रुपये का कोर्स, बट याद रखिए पच्चीस हजार रुपये मैटर नहीं करते। अच्छी चीजें हमेशा महंगी नजर आती है और अच्छी चीजें हमेशा अच्छी होती है। तो आपको जब सिखाया जाएगा ना तो वन टू वन क्लासेस में सिखाया जाएगा। मैं आपको पर्सनली सिखाऊंगा, एक एक चीज के बारे में बताऊंगा, और जब एक एक चीज के बारे में बताऊंगा ना तो एक एक चीज को चार्ट पे दिखाऊंगा कि किस तरीके से यहाँ पर काम करती है, ठीक है। टेक्निकल रिसर्च, फंडामेंटल कब लेना है, कब बेचना है, क्यों, क्या, कैसे के जब जवाब आपको मिल जाएंगे ना तो आप ऑब्वियसली बात है खुद भी अपना काम कर पाएंगे। थ्री मंथ्स के hand holding, strategy use in stock market, online note सब कुछ दिया जाएगा। कोर्स को करने के बाद एक साल का बस आपको उसके अकॉर्डिंग काम करना होगा, देखना पड़ेगा, ठीक है, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, उसके बाद आप आगे निकल जाएंगे। बाकी अगर साथ में काम करना है, पोर्टफोलियो साइज तीन लाख, पाँच लाख, पचास लाख, एक करोड़, जितना ही बड़ा हो, इन नंबरों पे कांटेक्ट करो, साथ में बात करके देखो। बात करने का कोई पैसा नहीं है, आपको अच्छा लगे तो आगे बढ़िएगा, नहीं लगे तो कोई परेशानी नहीं है। बट बात करने से आ, शायद आ, एक जर्नी में कुछ चेंजेस आते हुए नजर आए, ऐसा हो सकता है। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दीपक फर्टिलाइजर की बात कर रहे हैं। कंपनी करती क्या है, जैसे कि नाम में ही है, fertiliser and petrochemicals corporation limited.
तो कंपनी क्या कर रही है, कंपनी यहाँ पर कर रही है 1979 से काम, और फर्टिलाइजर और petrochemicals corporation is in the business of the fertilizer, agri service, bulk chemicals and mining chemicals and real estate. इन सभी चीज़ों में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। डाइवर्सिफाइड बिजनेस मॉडल है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, कंपनी की बात करें तो कुछ चीज़ों में यहाँ पर लीडरशिप भी है, है ना। Industrial chemicals, technical corp, nutrition, creativity, okay, इन सभी चीज़ों में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। जाके एक बार देख लीजिए, है ना, इनका रेवेन्यू ब्रेकअप देख लीजिए कि कैसे फिनिश गुड्स से 77%, ट्रेडेड गुड्स से जो यहाँ पर ट्रेड करते हैं 9%, subsidiaries on the manufacturing traded fertilizer से 14%, इनका यहाँ पूरा का पूरा बिजनेस आता है। केमिकल से 59%, फर्टिलाइजर से 40% and realty and the wind mill से 1% का इनका बिजनेस है। तो इस चीज को भी देखना है। कैपेक्स की बात करें, कंपनी का यहाँ पर कैपेक्स का 2024 में यहाँ पर प्लान भी है, वो भी यहाँ पर आप देख लीजिए। चीजों को देखेंगे समझेंगे तब आपको समझ में आएगा। प्लेज की बात करें तो प्रमोटर प्लेज डिक्रीज फ्रॉम यहाँ पर देखिए eighty two lakhs ninety eight thousand equity shares to twenty three thousand, है ना। तो क्या है, अच्छी खासी यहाँ पर जो प्लेजिंग थी ना उसे यहाँ पर कम कर दिया, है ना, अपने प्लेजिंग को यहाँ पर कम करते हुए नजर आया, जो कि अच्छी बात है, जो कि आप यहाँ पर देख भी सकते हैं कि कंपनी की प्लेजिंग ना के बराबर हो गई है। ठीक है, और जब कंपनी की प्लेजिंग ना के बराबर हो गई है तो ये क्या है, एक पॉजिटिव फैक्टर है कि कंपनी अपने ही शेयर को यहाँ पर छुड़ा रही है, है ना, गिरवी जो रखे हुए थे वो छुड़ा रही है, तो अच्छी बात है। तो यहाँ पर आप देखोगे इस पर्टिकुलर क्वार्टर में दिसंबर में एफ आईज ने हिस्सेदारी बढ़ाई है, ओके, प्रमोटर्स अपने एज इट इज बने हुए हैं। डीआईएस की बात करें, डीआईएस ने यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ा दी। पब्लिक की बात करें, पब्लिक की हिस्सेदारी यहाँ पर क्या है, कम होती हुई नजर आ रही है। ठीक है, कम होती हुई नजर आ रही है, क्या पॉजिटिव सेक्टर चीज है? ऑब्वियस सी बात है, जब एफ आईज बढ़ाए, डीआईएस बढ़ाए और पब्लिक कम कर दे, ठीक है ना, तो कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी मानी जाती है। हो सकता है इट विल टेक टाइम, है ना, ये टाइम लेगा ही लेगा, बट टाइम लेने का मतलब है कि क्या चीज़ें ऊपर जाएगी कि नहीं जाएगी, it is a best time यहाँ पर नहीं है, वो सब चीज़ से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे। तो बेस्ट टाइम में क्या हो सकता है वो मैं आपको अपने एक आइडिया करके आपको बताऊंगा कि यहाँ पर बेस्ट आइडिया हो सकता है। ठीक है, तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं। तो यहाँ पर देखिए कंपनी के और बारे में, तो सबसे पहले 6,242 करोड़ रुपए की मार्केट कैप है, 12 का पी है, 34 का इंडस्ट्री का पी है। अब काफी लोग कहेंगे 12 का पी है, ठीक है, कहेंगे खरीद लो, अच्छी चीज है, 12 का पी है, 34 का ये है, बड़ा सस्ता ना मिल रहा है, यहाँ पर अभी खरीदोगे तो आपके पैसे बनेंगे, ठीक है ना। तो 12 का पी है, सस्ता पी मिल रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि शेयर यहाँ से भागता हुआ नजर आएगा, और पी बहुत ज्यादा है तो शेयर नहीं भागता हुआ नजर आएगा, ऐसा किसी बुक में नहीं लिख रहा, ठीक है। हाँ, पी ज्यादा हो जाता है तो थोड़ा सा रहता है कि हमें कॉशियस रहना, पी कम हो जाता है तो हमें लगता है कि यहाँ से भाग जाएगा, ये रखना है। बट याद रखिएगा अच्छी चीजें हमेशा महंगी मिलेगी, तो उसी तरीके से काम करना है, किसी के कहने पर किसी के बहकावे में नहीं आना कि कम पी है तो शेयर रॉकेट बन जाएगा, ठीक है ना। कंपनी यहाँ पर परफॉर्म ना करे तो यहाँ पर ये शेयर 12 का क्या है, यहाँ पर 2 के पी पे भी आ जाएगा, तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक नजर आती है, इंडस्ट्री का पी थर्टी फोर का है। डिविडेंड की बात करें, कंपनी डिविडेंड भी दे रही है, फेस वैल्यू भी देख सकते हैं। पर अच्छी चीज़ क्या है, यहाँ देखिए बुक वैल्यू करंट वैल्यू के आसपास ही बुक वैल्यू ट्रेड कर रही है। और इंट्रिंसिक वैल्यू की बात करें, जो इसका हाई था ना, वो इंट्रिंसिक वैल्यू के आसपास का ही यहाँ पर दिखा रहा है। तो डबल तो रिटर्न यहाँ पर दिखाई भी दे रहे हैं। इस चीज़ को देखिए, पीईजी रेशियो यहाँ पर कम दे रखा है, अच्छा होता है तो इसे चीप माना जाता है, इस चीज़ को याद रखिए। तो शेयर यहाँ पर क्या है, चीप दिखाई दे रहा है। और बात करें शेयर के जो हिस्ट्री है वो आपको क्या दिखाएगी, वो आपको दिखाएगी कि शेयर भागता भी है और गिरता भी है, है ना। तो अगर मान के चलिए यहाँ पर भागा है तो इसके बाद गिरा भी है, तो यहाँ पर भी गिरा है, और जब गिरा है तो उसके बाद भागा भी है, तो यहाँ पर भागने के चांसेस भी है। तो ये सारी चीजें आपको खुद ही कैलकुलेट करनी है, उसके हिसाब से यहाँ पर देखोगे तो ऑब्वियस सी बात है पैसे बनाते हुए नजर आएंगे। बट ऐसा भी नहीं करना कि अभी लेते गए और लेने के बाद पता चल रहा है कि चार सौ वाला पाँच सौ वाला शेयर चार सौ आ गया, चार सौ गया तीन सौ आ गया, ठीक है, और आप फिर एग्जिट कर गए। ऐसा नहीं करना, ऐसे टाइम पे लेना है कि आपने लिया और शेयर रॉकेट हुआ, है ना। वही चीज हम अपने कोर्स में यहाँ पर बताते हैं कि शेयर लिया और रॉकेट हुआ, उसके पीछे का रीजन क्या है, ठीक है ना। तो तसल्ली रखनी पड़ती है, आपको हंटर बनना पड़ता है, आपको शेर बनना पड़ता है, चीता बनना पड़ता है, ताकि शिकार सही टाइम पे करो। बात करते हैं यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट्स की, तो कंपनी के रिजल्ट्स देखिए। कंपनी की यहाँ पर सेल्स देखोगे ना तो ईयरली क्वार्टरली दोनों बेस पे सेल्स गिरती हुई नजर आई है, जो कि एक नेगेटिव फैक्टर है। दूसरी बात देखें तो कंपनी का जो प्रॉफिट है वो भी यहाँ पर गिरता हुआ नजर आया है, ठीक है। जब खर्चे कम हो गए इस वजह से यहाँ पर आपको प्रॉफिट दिखाई दे रहा है, बट सेल्स गिर के साथ में प्रॉफिट का कम होना अच्छी बात नहीं मानी जाती। यहाँ पर हम बात करें कंपनी का operating profit margin yearly base पे यहाँ पर कम आता हुआ दिखाई दे रहा है, और कंपनी का नेट प्रॉफिट की बात करें, नेट प्रॉफिट भी गिरता हुआ नजर आ रहा है, जो कि बिल्कुल भी नहीं अच्छी बात नहीं है। उन्नीस से चार के ईपीएस पे आ गए हैं, बिल्कुल लगभग बात करें तो अच्छा खासा ईपीएस भी गिरता हुआ नजर आया। कम नजर आता है, है ना, वो शेयर से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे कि क्या एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड हो सकता है कि शेयर में जाना जाए। ईयरली बेस पे हम बात करें तो कंपनी का ईयरली बेस में यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छा खासा यहाँ पर प्रदर्शन कर रही है कंपनी, अच्छा खासा काम करती हुई नजर आ रही है। रिजर्व्स भी कंपनी के पास है, बट साथ में बोरोइंग भी बहुत ज़्यादा है, इस चीज़ को हमें भूलना नहीं है। कंपनी ने वर्किंग प्रोग्रेस में अच्छे खासे पैसे लगा रखे थे, वो काम यहाँ पर हो चुका है, बट उसका बेनिफिट दिखाई नहीं दिया, इस चीज़ को भी हमें यहाँ पर ध्यान में रखना है। कैश की बात करें, कैश भी यहाँ पर देख सकते हैं अच्छी खासी कैश है और शेयर होल्डिंग पैटर्न से रिलेटेड हम बात कर चुके हैं। अब बात करते हैं कंपनी के contract से रिलेटेड। एक contract आया है जो कि आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स में जाएंगे तो यहाँ पर दिखाई देगा 43 मिनट्स पहले। तो क्या contract है, contract में यहाँ पर ये है कि कंपनी ने एंटर कर रही है, किसमें एंटर कर रही है, इनका नॉर्वे जाइंट, ओके, इक्विनॉर कोई कंपनी है नॉर्वे की, ओके, जो वहाँ की अच्छी खासी बड़ी कंपनी है, लगभग 75 billion dollar की कंपनी है। उनके साथ इनका क्या हुआ है, एक टाई अप्स होता हुआ नजर आया। tie up किससे रिलेटेड, LNG contract से रिलेटेड, ठीक है ना। एलएनजी जो लिक्विड नाइट्रो नाइट यहाँ पर लिक्विड नेचुरल गैसेस होती है ना, जो हम यहाँ पर यूज भी करते हैं। तो पंद्रह साल का इनका एक लंबा contract होता हुआ नजर आया, जो कि एक अच्छी बात है। अब कितनी अच्छी बात है, कितनी बुरी बात है, ठीक है ना, वो तो यहाँ पर पता चलेगी जब कंपनी के नंबर आएंगे तब दिखाई देगा। बट ये contract कब से यहाँ पर देख सकते हैं, ये जो कंपनी है ये 75 billion dollar की है। और दूसरी बात अगर हम बात करें, ये कंपनी का जो बिजनेस शुरू होगा, ये जो एग्रीमेंट है वो शुरू होगा, वो 2026 के स्टार्टिंग में शुरू होगा। तो खुशी मनाने वाली बात अभी नहीं है कि अभी दिखाई देगा, जब होगा तब उनके नंबर में दिखाई देगा, वो 2026 में, याद रखिए बिगिनिंग ऑफ द 2026। तो इस चीज को भी थोड़ा सा हमें यहाँ पर देखना है। चार्ट से रिलेटेड बातें करेंगे, बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, I am small cap channel, okay, investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, इन नंबरों को नोट करके साथ में काम कर सकते हो और सीख सकते हैं। मेन है सीखना, सीखोगे तो पैसा अपना आप बनता हुआ नजर आए। Deepak Fertilizers, Deepak Fertilizers की बात करें तो यहाँ पर देखिए ये कुछ ऐसा पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है जो कहता है कि आपको बेच देना चाहिए, है ना। ये इस, इस चीज को हम पढ़ाते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं चीज में गिरावट हुई उसके बाद से, और गिरावट होने के बाद शेयर यहाँ पर स्टेज 4 में चलता हुआ नजर आ रहा है। अब लोग कहेंगे कि खरीद लो खरीद लो, नीचे आ गया। मैं कहूँगा अब अभी थोड़ा सा पेशेंस रखना चाहिए, ठीक है ना। अच्छी नजर आता है यहाँ से, ठीक है, बट अच्छा नजर आता है और कब चलेगा दोनों में फर्क है। अच्छा तो बहुत चीजें नजर आती हैं, पर अच्छा कब ये 400 वाला दोबारा 200 रुपये पे आ जाएगा आपको भी नहीं पता चलेगी। बट अच्छा कब है कि आप बाइंग करो और तुरंत शेयर भागे, वो मैं आपको यहाँ पर बताता हुआ नजर आ रहा हूँ। मुझे लगता है कि 3 से 6 महीने और शायद पूरा का पूरा साल ये शेयर में अभी जान नहीं आने वाली, ठीक है ना। ये शेयर आपको कोई ऐसा नहीं दिखाने वाला कि ये शेयर 1000 रुपए तक पहुंच जाए, मुझे अभी नहीं दिखाई देता। गिरने के बाद एक कंसोलिडेशन में जा सकता है। और शेयर को लेने का भाव क्या है असली, ठीक, कि आप इस शेयर को लो और लेने के बाद ये शेयर भागता हुआ नजर आए, तो ये शेयर नजर आता है। जब ये शेयर 700 रुपए के ऊपर निकल जाए ना, तब इसको लेने के बारे में सोचिएगा। और जब आप 700 के ऊपर लोगे ना तो आपको वेट नहीं करना पड़ेगा, तब आप ये शेयर रॉकेट बनेगा और यहाँ पर आपके पैसे कितनी जल्दी यहाँ पर बनाते हुए नजर आएगा, वो चीज इसी लेवल के ऊपर बनती हुई नजर आ रही है। बाकी अभी नहीं, बाकी नीचे हाँ लेवल्स मिलेंगे अच्छे खासे, जब चीजें नीचे आ जाएगी, सेटल हो जाएगी, सेटल डाउन हो जाएगी चीजें, तब हमें यहाँ पर एक लेवल मिलेगा तो, तो हमारे चांसेस और बढ़ जाएंगे। फिर यहाँ पर खरीदने की जगह थोड़ा सा नीचे खरीद सकते हैं। बट अभी ऐसा कोई लेवल मुझे खास दिखाई नहीं दे रहा। मुझे यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है कि अगर ये 400 है ना, यहाँ पर एक बता देता हूँ आपको, अगर ये शेयर 480 का लेवल तोड़ता है ना तो यहाँ पर मुझे डाउन साइड दिखाई देती है। और वो डाउन साइड इसे कहाँ ले जा रही है, इसे जो डाउन साइड है लगभग 384 और यहाँ पर 347 की तरफ लेके जा रही है, ठीक है ना। तो ये पूरा का पूरा इस तरीके का है ना ऊपर की तरफ उल्टा कटोरा बनाता हुआ नजर आ सकता है। तो इस चीज को समझ में ध्यान से चीजों को कब लेना है कब बेचना है वो ही मैं आपको बार बार बताता हूँ, है ना। इस वीडियो में भी, कल की वीडियो में भी बताया था कि कब लेना है वो जरूरी है। आप उस चीज पे फोकस करेंगे तो पैसा आपका बनेगा, नहीं करेंगे आप उस पे फोकस तो फिर आपका पैसा आ, कैसे बनेगा। और उस, अगर सीखना है उसे जल्दी से सीखना है कि कब लेना है, क्यों लेना है, कैसे लेना है, ये स्टडी है, ये पढ़ने से ही आएगा, सीखने से ही आएगा और ये इस कोर्स को आप कर सकते हो। So thank you so much, God bless.